नमस्कार स्वागत है आपका आदके इस वीडियो में यहाँ पर अगर आप देखें यह इस इमेज की प्रोपर्टी हम देखते हैं इस इमेज का अगर आप साइज देखें 11.5 MB है और अगर हम इसका डामेंशन देखें तो विट जो है 3,4,5,6 पिक्सल और हाइट 4,0,8 पिक्सल है तो 11.5 साइज की फाइल जो है बहुत बड़ी साइज होती है अगर हमें अपने वेबसाइट पे से यूज करना हो या हमें किसी को इमेज दर भीजना हो तो यह बहुत टाइम लगेगा लोड होने में तो इससे बेटर है कि हम जो है इसे कॉम्प्रेस कर दें तो कॉम्प्रेस करने से क्या होगा इसकी जो क्वालिटी होगी वो थोड़ी सी कम होगी जिस पी इतना फर्त नहीं पड़ेगा और साइज भी बहुत कम हो जाएगा तो यह हम कैसे करेंगे वो मैं प्रता हूँ आपको इसके लिए आपको कोई अडिशनल सॉफ्ट्वेर यूज नहीं करना अल्रेडी आपके कम्प्ट्र में यह सॉफ्ट्वेर इंस्टॉल होगा इसका नाम है पावरपॉंट माइक्रोसॉफ्ट पावरपॉंट जी हां आप पावरपॉंट का यूज करके किसी भी इमेज की साइज जो है आप गम कर सकते हैं उसे कॉंप्रेस करके और उसका डामेंशन भी चेंज नहीं होगा इमीन उसकी हाइट और विथ भी सेम रहेगी जैसे ओरिजिनल फाइड में हैं तो सबसे पहले इसकी प्रॉपर्टिस ओप करते हैं सफिए यहां पर प्राप सर दिपोरइट दिया वह थोता है और इसके साइज जो है अलग वी मेंग की साइज नहीं यह अगर आप इसे इस ब्लाक। फाइल को अगर सेफ करें यह से हम एसा इमेजेब करते हैं जेबी चाहिए में आदेक्टाप में सेफ कर देता हूं आधर जस्ट इस वन एक अधर हमारे पास दो ही कि तो प्रेजिम किया था इसका अधरीश चेक करें तो सबसे परहे तो हमें अपने slide को set करना है ताकि वो इस pixel के according set हो तो इसको हम कैसे करेंगे हम design में जाएंगे design tab में आने के वाद यहाँ पर slide size का option होगा यहाँ पर हमें custom slide size पर click करना है और यहाँ पर आप देखें तो width और height दी हुई है इस width और height को हमें इसके pixel के बराबर करना है जिस image को हम यहाँ पर use करना चाहते हैं उस image की dimension के according हमें यहाँ set करना है बट यहाँ पर जो हमारा image का size जो है pixel में है और यहाँ पर हमें centimeter में use करना है pixel का option नहीं है तो सबसे पदे तो हम चेक करेंगे कि image की जो यह pixel दी हुई है इसको centimeter में कैसे convert करें इसका centimeter में value कितना होगा तो इसके लिए हम Google का help लेंगे यहाँ पर हम pixel to centimeter चाहिए टाइप करेंगे और हमें link मिलेगा converter का हम इसे click करेंगे यहाँ पर centimeter to pixel आ गया है आप वाइस पस्ता पर click करेंगे तो यह pixel to centimeter आ जाएगा ओके यह आ गया अब यहाँ पर जो है from में हमें type करना है with तर चाहिए three four five six तो यह आ गया nine point इसको copy कर देते हैं और यहाँ पर जो हम paste करते हैं उसके बाद अब हमें चाहिए height तो ebs की height है four six zero eight यहाँ पर हम four six zero eight टाइप किये और इसको copy करते हैं और देन power point में यहाँ height में paste करते हैं अब जो है हमें size में centimeter में हमारे image के pixel के recording अब इससे okay करते हैं और यहाँ पर जो है आप maximize ensure fit को भी चूश कर सकते हैं क्योंकि हमें text based content नहीं यहाँ पर अपना image यूज करना चाह रहे हैं यहाँ पर मैं ensure fit कर देता हूं तो इस तरह से हमारा slide का size change हो गया अगर आप देखे तो हमारा जो image है वह भी उसका भी format जो है इस तरह से है portrait में और हमारा slide भी जो है portrait में आ गया है और इसकी size जो है image की pixel के recording हो गई है अब हमें अब हम इन बाउस को लीड कर देते हैं अब यहाँ पर हमें image चाहिए हम इंसर्ट में जाना है picture में जाना है और यहाँ पर जहां हमारी photo है उस photo को चूज करना है यहाँ पर हम select करते हैं photo को और insert पर click करते हैं यह image आ गई यहाँ पर अब इस image को हमें drag करना है माउस की help से और इसके corner तक इसको set करना है तो देकि हमारी image पट नहीं लिए है क्योंकि इसकी original size ही इस slide की size जितनी बड़ी है अब image आ गई हमारी size के recording अब हमें इसे save करना है हमें save as पर जाना है browse पर click करेंगे और यहां से हम image का format चूज करेंगे तो आप चाहें तो jpg उसकर सकते हैं png उसकर सकते हैं tip भी उसकर सकते हैं बड़ jpg उसकरते हैं हमें वैसे भी image jpg जो है compress करना है jpg में compress format लेता है तो jpg चूज करेंगे यहां पर अपना file का नाम दे सकते हैं कुछ भी तो इस टॉक जहां पर हमारा ओजना file हमोई पर सेफ करते हैं और इसका नाम डाल देते हैं 001 लाव के लिए यहां टूल्स में जाएंगे और compress pictures को option है इसको स्लेट करने के बाद अब यहां पर देखिए किस तरह के terrorist के option दियोंगे हमें the display ये या printing के लिए चाहिए या web के लिए चाहिए कि या email करना आ अगर email करना है تو हम email को चूझ intim करेंगे अगर हमें website में यूज करना है या predator के थरुमि अपर्स के तो हम बडिटे इस करेंगे में害 प्रिंट्रिंग में, करना हम हम प्रिंट करेंगे तो मानी जो मैं वैब पे यूझ करता हूं या छे वैब पे यूझ करते हैं कि हम Ihnen सब्सक्राइब हो एक स्लाइट है तो चाहिए आप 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 स्लाइट यूज़ करें या ज़स्ट इस वन पर क्लिक करें कोई पर नहीं पड़ता हुआ अब यहां पर जो है आप देखें तो 001 हमने नाम से सेफ किया था इसकी प्रॉपर्टी देखें आप इसकी साइज देखिए आप 2.72 है और हमारी जो औरिनाल फाइल थी उसके साइज जो है, उसकी फाइल साइज थी 11.5, तो इमेज से में साइज कम हो गई, तक अगर आप चेक करें दोनों के, दोनों की विथ और दोनों की हाइड तो हमारा इमेज का पिकसल चैयंग नहीं किवा, सिर्फ उसकी file size कम हो गई क्योंकि वह compress हो गई तो इस तरह से आप किसी भी image को PowerPoint की help के through compress कर सकते हैं उसे size भी कम हो जाएगा और आपका pixel भी change नहीं होगा तो यह वीडियो आपको कैसा लगा प्लीश कमेंट कीजिए और आभी से ट्राइ किजिए अगर आपको इशू है तो आप मुझे कमेंट के स्रूं मैसेज कर सकते हैं और यह वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत शुक्त रिया